हेलो एवरीवन, तो आज हमारा हिमाचल प्रदेश का लेक्चर सिक्स है, Peaks of Himachal Pradesh. यहाँ से हर साल एक क्वेश्चन पक्का आता है किसी भी एग्ज़ाम में, ठीक है। तो सबसे पहले हम चंबा, चंबा में कौन कौन सी प्रमुख चोटियाँ हैं, ठीक है। तो चंबा में है पीर पंजाल। चंबा की सबसे ऊंची चोटी है पीर पंजाल, पाँच हज़ार नौ सौ बहत्तर मीटर की ऊंचाई है। पीर पंजाल चंबा की सबसे ऊंची चोटी है। फिर चंबा में पड़ता है कैलाश, कैलाश पाँच हज़ार छः सौ साठ मीटर हाइट है इसकी। पीर पंजाल और कैलाश चंबा में, ठीक है। फिर उसके बाद कुछ और चोटियां हैं जैसे बड़ा खड़ा, बड़ा कंडा, बड़ा खड़ा, बड़ा कंडा, तामसर, तामसर, तामसर के बाद गौरी देवी का टिब्बा, गौरी देवी का टिब्बा, नरसिंह का टिब्बा, नरसिंह का टिब्बा। फिर उसके बाद है ग्यास पर्वत, चंबा में ही पड़ता है, पांगी घाटी में। ग्यास पर्वत और बकरोटा हिल्स, बकरोटा हिल्स, बकरोटा हिल्स पड़ती है डलहौजी में, ठीक है। तो ये थी हमारी चंबा की मेजर पीक पीक्स। जैसे सबसे चंबा की सबसे ऊंची चोटी है हमारी पीर पंजाल, इसकी आपको हाइट भी याद रखनी है। कैलाश दूसरी, ठीक है। फिर इसके बाद आप रख सकते हैं बड़ा खंडा, बड़ा कंडा, तामशर, गौरी देवी का टिब्बा, नरसिंह का टिब्बा, ग्यास पर्वत पांगी में है और बकरोटा हिल्स डलहौजी में है। ये थी हमारी चंबा की चोटियाँ। इसके बाद चलेंगे लाहौल स्पीति में।
दूसरे नंबर पर है लाहौल स्पीति। लाहौल स्पीति में कौन कौन सी चोटियां हैं? मनीरैंग, लाहौल स्पीति की सबसे ऊंची चोटी है मनीरैंग, छः हज़ार पाँच सौ सतानवे मीटर की हाइट है। फिर आती है मुलकिला। मुलकिला छः हज़ार पाँच सौ बीस मीटर की हाइट है। गेफांग, मणिमहेश ऑफ लाहौल भी कहा जाता है इसे, छः हज़ार चार सौ मीटर की हाइट है। शिकर बेहू छः हज़ार दो सौ मीटर की हाइट है। मुकरबेहू छः हज़ार सत्तर मीटर की हाइट है। शालतू दा पार पाँच हज़ार छः सौ पचास मीटर हाइट शालतू दा पार। ठीक है, फिर उसके बाद आती है लछांगला। लछांगला पाँच हज़ार साठ मीटर की हाइट। लछांगला के बाद मुरांगला, मुरांगला की हाइट पाँच हज़ार साठ मीटर। श्रृंगला, जहाँ पे गला अगला आ रहा है वो लाहौल स्पीति में। हरगारन, हरगारन है आपकी तीन हज़ार आठ सौ पचास मीटर की हाइट है। इसके बाद एक चोटी है गेफांग गो, गेफांग गो छः हज़ार पचास मीटर की हाइट है। और शिंगरिला, ये भी इसकी हाइट के बारे में पता नहीं है, शिंगरिला ये भी लाहौल स्पीति में है। तो ये थी आपकी लाहौल स्पीति में इम्पोर्टेंट जो पीक्स हैं, जैसे मनीरैंग, मुलकिला, गेफांग, शिकरबेहू, मुकरबेहू, शालतू दापार, लछांगला, मुरांगला, श्रृंगला, हरगारन, गेफांगो और शिंगरिला। ठीक है, इसके बाद हमारी किन्नौर, किन्नौर में आती है शिला, जिसकी हाइट बताई गई है सात हज़ार पच्चीस मीटर की। दूसरी है रियो फार्जियल, छः हज़ार सात सौ इक्यानवे मीटर। ठीक है, कुछ बुक्स के ऊपर शिला को हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी कहा गया है। According to Google map, Google के हिसाब से रियो फार्जियल आ रही है। ठीक है, बलोखरा के ऊपर भी, पुरानी बलोखरा के ऊपर शिला को ही बताया गया है, सात हज़ार पच्चीस मीटर हाइट बताई गई है शिला की, और रियो फार्जियल की छः हज़ार सात सौ इक्यानवे मीटर बताई गई है, जो कि किन्नौर में है। ठीक है, इसके बाद पड़ती है हमारी शिपकी। शिपकी, शिपकी के बाद Kinnaur Kailash, very very important. Kailash कहाँ पर पड़ता है? चंबा में, और किन्नर कैलाश किन्नौर में। किन्नर कैलाश की हाइट पैंसठ सौ मीटर है और शिपकी की छः हज़ार छः सौ आठ मीटर है। रौलदंग, रौलदंग पाँच हज़ार चार सौ निन्यानवे मीटर हाइट है। गुशु और पिशु, गुशु की हाइट पाँच हज़ार छः सौ सात मीटर और पिशु, पिशु की हाइट पाँच हज़ार छः सौ बहत्तर मीटर। और इसके बाद एक और चोटी है पराशला, ये भी किन्नौर में पड़ती है। तो किन्नौर में पड़ने वाली चोटियां हैं शिला, ठीक है, रियो फार्जियल, शिपकी, किन्नर कैलाश, रौलदंग, गुशु और पिशु। रौलदंग, गुशु और पिशु, ये थी हमारी किन्नौर की चोटियाँ। इसके बाद चलेंगे कुल्लू। कुल्लू में कौन कौन सी प्रमुख चोटियां हैं? कुल्लू में पड़ती है डिब्बी बोकरी पिरामिड, कुल्लू की सबसे ऊंची चोटी।
डिब्बी बोकरी पिरामिड, डिब्बी बोकरी पिरामिड चौंसठ सौ मीटर हाइट है। दियो टिब्बा, दियो टिब्बा छः हज़ार एक मीटर हाइट है। हनुमान टिब्बा, हनुमान टिब्बा पाँच हज़ार आठ सौ साठ मीटर हाइट है। सोलांग पाँच हज़ार नौ सौ पचहत्तर मीटर हाइट। परांगला, परांगला एक परांगला एक गला आता है सिर्फ कुल्लू में, परांगला पाँच हज़ार पाँच सौ नवासी मीटर। और जितने भी गला आएगा पीछे वो सारे लाहौल स्पीति में। परांगला के बाद आता है हमारा उमाशिला, उमाशिला पाँच हज़ार दो सौ चौरानवे मीटर। सीतीधार इम्पोर्टेंट, सीतीधार कुल्लू में है सीतीधार, ठीक है, पाँच हज़ार दो सौ नब्बे मीटर। श्रीखंड पाँच हज़ार एक सौ बासी मीटर। श्रीखंड, श्रीखंड की हाइट है पाँच हज़ार एक सौ बासी मीटर। श्रीखंड के बाद पिन पार्वती, पिन पार्वती चार हज़ार आठ सौ मीटर हाइट है। इंद्र किला चार हज़ार नौ सौ चालीस मीटर हाइट है। पतालसू चार हज़ार चार सौ सत्तर मीटर हाइट है। साचा, एक साच दर्रा भी है, साचा तीन हज़ार पाँच सौ चालीस मीटर।
मेवा किंदिनू, मेवा किंदिनू पाँच हज़ार नौ सौ चौतालीस मीटर। ये थी कुल्लू में, जो प्रमुख चोटियाँ हैं कुल्लू की। दिब्बी, डिब्बी वोकरी पिरामिड कुल्लू की सबसे ऊंची चोटी है। दियो टिब्बा छः हज़ार एक मीटर, हनुमान टिब्बा, सोलांग, परांगला, उमाशिला, सित्तीधार, श्रीखंड, पान, पिन पार्वती, इंद्रकिला, पतालसू, साचा और मेवा किंदुनू, ये कुल्लू की प्रमुख चोटियाँ थी। कुल्लू के बाद हम चलेंगे कांगड़ा। कांगड़ा में कौन कौन सी प्रमुख चोटियाँ हैं? हनुमान टिब्बा, हनुमान टिब्बा, ठीक है, पाँच हज़ार आठ सौ साठ मीटर। देखिए हनुमान, एक हनुमान टिब्बा हमारा कुल्लू में भी पड़ी, वही है, ये साथ में ही लगती है, बॉर्डर पे है हनुमान टिब्बा और हनुमान कांगड़ा और कुल्लू के बीच, ठीक है। चोलांग, चोलांग इसकी ये जो हाइट है तीन हज़ार दो सौ सत्तर मीटर है। और ये पूछा जाता है चोलांग के बारे में कि ये किस पर्वत श्रेणी में आती है, तो धौलाधार पर्वत श्रेणी, धौलाधार पर्वत श्रेणी, ठीक है। इसके बाद आती है हमारी घोरतन तनु। घोरतन तनु कुल्लू और कांगड़ा के बॉर्डर पर है, चार हज़ार सात सौ साठ मीटर। घोरतन तलु तनु कुल्लू और कांगड़ा के बॉर्डर पर है घोरतन तनु। तो कांगड़ा में हनुमान टिब्बा, चोलांग और घोरतन तनु ये प्रमुख चोटियां हैं। इसके बाद है हमारा शिमला। शिमला, शिमला में पड़ती है चांसल। चांसल चार हज़ार पाँच सौ बीस मीटर, इसकी हाइट याद रखनी है। उसके बाद पड़ती है जाखू, ठीक है, महासू और सांझीधार, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सांझीधार कहाँ पर पड़ती है? शिमला में। सांझीधार शिमला।
ये थी हमारी शिमला की चोटियाँ। इसके बाद सिरमौर, सिरमौर में पड़ती है चूड़धार, तीन हज़ार छः सौ सैंतालीस मीटर की हाइट है, ग्यारह हज़ार नौ सौ छियासठ फीट चूड़धार। और उसके बाद आती है हरिपुर धार, गत्ताधार, शिलाई धार, जुइन धार और नौहरा धार। सिरमौर में पड़ती हैं ये चूड़धार, हरिपुर धार, गत्ता धार, शिलाई धार, जुइन धार और नौहरा धार। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा मंडी। मंडी में कौन कौन सी प्रमुख चोटियां हैं, पीक्स हैं? मंडी में पड़ती है नागरू, चौवालीस सौ मीटर की हाइट पर। इस पर्वत श्रेणी पर धौलाधार पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी। अलग क्वेश्चन बन जाता है ये एक, पूछा जाता है कि धौलाधार पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नागरू। और मंडी की भी कौन सी है? नागरू। उसके बाद पड़ती है हमारी घोघर धार। मंडी में लिख लीजिए घोघर धार। घोघर धार कहाँ पर है? गुम्मा और द्रंग की नमक की खाने। घोघर धार गुम्मा और द्रंग की नमक की खाने, ठीक है। सिकंदर धार, सिकंदर धार ये जो एरिया है धर्मपुर क्षेत्र में है। धर्मपुर, सिकंदर धार पड़ती है धर्मपुर में। और उसके बाद है एक बैरकोट धार, बैरकोट धार, ये रिवालसर से सुकेत तक, रिवालसर से सुकेत तक है। सुकेत मतलब सुंदरनगर। तो मंडी के अंदर, मंडी की सबसे ऊंची चोटी थी नागरू। फिर उसके बाद धारें देखी मंडी में, गुम्मा और द्रंग की नमक की खाने हैं उस पे ऊपर घोघर धार पर, सिकंदर धार धर्मपुर में और बैरकोट धार रिवालसर से सुकेत तक है। ठीक है, इसके बाद एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट लिख लीजिए जो अक्सर पेपर में आता है, गेफांग ला के बारे में। गेफांग ला लाहौल की सबसे प्रसिद्ध चोटी है गेफांग ला। इसे लाहौल का मणि महेश कहते हैं, लाहौल का मणि महेश। गेफांग ला को लाहौल का मणि महेश कहते हैं। गेफांग ला स्विट्जरलैंड, गेफांग ला स्विट्जरलैंड की मैटरहॉर्न से मिलती जुलती है, मैटरहॉर्न चोटी से मिलती जुलती है गेफांग ला के बारे में। ठीक है, इसे लाहौल का मणि महेश कहते हैं। एक आती है रलदांग, रलदांग को कहते हैं किन्नौर का स्विट्जरलैंड, किन्नौर का स्विट्जरलैंड। रलदांग को कहते हैं किन्नौर का स्विट्जरलैंड। तो ये थी हमारी प्रमुख चोटियाँ। ठीक है, तो हम इन चोटियों को मैप के थ्रू भी देख लेते हैं एक बार। तो मैप इस तरह से बनाना है आपको। ये है आपका मैप। तो सबसे पहले आती है आपकी चंबा वाला एरिया। तो चंबा की सबसे ऊंची चोटी थी पीर पंजाल। इसकी जो हाइट थी पाँच हज़ार नौ सौ बहत्तर मीटर, पीर पंजाल। पीर पंजाल के बाद लाहौल स्पीति, लाहौल स्पीति में पड़ती है मनीरैंग, लाहौल मनीरैंग, इसकी जो हाइट है छः हज़ार पाँच सौ सतानवे मीटर है। पीर पंजाल मनीरैंग। फिर चले जाते हैं जी शिला, किन्नौर। किन्नौर में पड़ती है शिला, ये हमारा किन्नौर। शिला, शिला की हाइट है सात हज़ार छब्बीस या पच्चीस मीटर। फिर उसके बाद कांगड़ा, ठीक है, कांगड़ा में इस वाले रीजन में पड़ता है हनुमान टिब्बा। हनुमान टिब्बा, इसकी हाइट है चार हज़ार आठ सौ साठ मीटर, हनुमान टिब्बा। इसके बाद कुल्लू, कुल्लू की सबसे ऊंची चोटी डिब्बी बोकरी पिरामिड, डिब्बी बोकरी पिरामिड कुल्लू की सबसे ऊंची चोटी। फिर उसके बाद हमारा शिमला, शिमला में पड़ती है सबसे ऊंची चोटी चांसल, हाइट है इसकी चार हज़ार पाँच सौ बीस मीटर, चार हज़ार पाँच सौ बीस मीटर। फिर उसके बाद मंडी, मंडी में पड़ती है हमारी नागरू, मंडी में है नागरू, इसकी जो हाइट है वो चौतालीस सौ मीटर है और डिब्बी बोकरी पिरामिड की हाइट चौंसठ सौ मीटर। इसके बाद सिरमौर, सिरमौर में पड़ता है चूड़धार, सिरमौर में चूड़धार, चूड़धार की हाइट है तीन हज़ार छः सौ सैंतालीस मीटर। चूड़धार के बाद सोलन, सोलन की जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है माउंट करोल, माउंट करोल, सोलन की सबसे ऊंची चोटी माउंट करोल है। इसकी जो हाइट है दो हज़ार दो सौ अस्सी मीटर है।
सोलन की सबसे ऊंची चोटी माउंट करोल। और बिलासपुर में, बिलासपुर की सबसे ऊंची चोटी बहादुरपुर, बहादुरपुर। बिलासपुर की सबसे ऊंची चोटी बहादुरपुर 1980 मीटर, बहादुरपुर बिलासपुर की। इसके बाद इसके बाद हम लिखेंगे हमीरपुर। हमीरपुर की सबसे ऊंची चोटी है अवाह देवी। हमीरपुर की सबसे ऊंची चोटी अवाह देवी 1100 मीटर, 1100 मीटर। और ऊना की सबसे ऊंची चोटी है भारवेन, भारवेन। ऊना की सबसे ऊंची चोटी भारवेन 1200 मीटर। तो ऊना की सबसे ऊंची चोटी थी हमारी भारवेन। तो ये था आज का हमारा topic peaks of Himachal Pradesh. I hope आप सभी को समझ आया होगा। Thanks for watching, have a nice day.